पार्ट थर्ड की शुरुआत कुछ ऐसी होती है कि ईवा का स्टेज पर परफॉर्मेंस ख़राब हो गया था, लेकिन इसके बावजूद भी वो वर्ल्ड एंजल का खिताब अपने नाम कर लेती है। और क्राउन पहनाने उसे और कोई नहीं बल्कि रुआन ही आता है। आफ्टर that Eva एक लंबी चौड़ी स्पीच देती है कि लड़कियों को कभी भी हार मानना नहीं चाहिए, अगर वो सुंदर नहीं है तो it's okay, इससे भी काम चल सकता है, बट कभी भी हार मत मानो। और ये सब सुनकर रुआन सीधा युआन को याद करता है, क्योंकि वो भी हाई स्कूल में बस ऐसे ही मॉडलिंग देखती रहती थी, लेकिन वो इतनी मोटी थी कि उसके बारे में सोच भी नहीं सकती थी। शिया और रुआन में एक बार फिर से ईवा को लेकर झगड़ा हो जाता है। इसके बाद जब ईवा को क्यूरियोसिटी होती है कि यार ये दोनों एक कमरे में क्या कर रहे हैं, जिसके बाद वो अपना कैमरा निकाल कर जैसे तैसे उसकी वीडियो रिकॉर्ड करती है। और जब वो इन दोनों को अजीब सी पोजीशन में पाती है तो उसे लगता है कि यार ये दोनों गे हैं क्या, मतलब ऐसे रोमांटिक तरीका से कौन लड़ाई करता है। इसके बाद ये दोनों बाहर निकलते हैं। ईवा श्यांग पे बहुत ही ज़्यादा गुस्सा होती है। रुआन को ईवा के साथ नए कॉन्ट्रैक्ट साइन करना होता है, जिसके बाद वो ईवा के पास आता है। ईवा काफ़ी सारी शर्तें रखती है, उसकी शर्तों में बस इतना रहता है कि रुआन को उसके लिए खाना बनाना पड़ेगा, जब सुबह शाम जब वो चाहे तब, बिकॉज़ उसका एक फ़ायदा उसे ये हो रहा था कि वो रुआन के खाने से मोटी नहीं हो रही थी। उससे उसने रुआन के हाथ का खाना खाना स्टार्ट किया है, वो तब से अपने फैटी वाले अवतार में आई ही नहीं। इसके बाद क्या है, बेचारे रुआन को ना चाहते हुए भी उसके लिए दिन रात खाना बनाना पड़ता है। और इसके चक्कर में तो ईवा को जब रात में भूख लगती है तो उसके घर में चोरों की तरह घुस जाती है, और जब रुआन उसे चोर समझकर उसे मारने के लिए आता है तो बदले में उससे ही ठोक पीट के सही कर देती है। इसके बाद जब रुआन उसे घर से बाहर निकलता है तो बगल वाली आंटी इन दोनों का शोर सुनकर बाहर आ जाती हैं। वो ईवा पर गुस्सा करती हैं कि रात को सोने का टाइम होता है, ये कुछ झगड़ा करने का टाइम है, अगर झगड़ा करना है तो घर के अंदर करो ना कि बाहर। इसके बाद रुआन ईवा को घर के अंदर ले जाता है एंड वो उसे खाना खिलाता है। रुआन को ट्रिप पर जाना होता है, बट वो कैसे ना कैसे करके ईवा को अपने साथ ले जाता है। और जब ये दोनों वहाँ पर अपनी जर्नी स्टार्ट करते हैं, इनका टास्क बस इतना रहता है कि इन्हें वाइल्ड मशरूम्स ढूंढने हैं, पर इतना सारा पहाड़ चढ़ने के बाद भी इन्हें मशरूम्स नहीं मिलते। इसके चक्कर में जब ईवा गिरने वाली होती है तो रुआन उसे बचाने के फिराक में खुद ही गिर जाता है एंड खुद ही अपने आप को ज़ख्मी कर लेता है। इसके बाद ईवा उसे अपने कंधों पर उठा के उसे काफ़ी देर तक घुमाती है। वैसे रुआन के चेहरे से लग नहीं रहा था कि उससे इतनी दिक्कत है कि वो चल भी ना पाए। वैसे होता भी कुछ ऐसा ही, जैसे ही इन दोनों को सामने दो कुत्ते दिखते हैं तो दोनों भाई अपनी जान छोड़कर ऐसे भागते हैं जैसे इन्होंने शेर देख लिया हो। और रुआन तो इतनी तेज़ी से भागता है कि जैसे पूछो ही मत। तभी जब ये दोनों उछल कर पेड़ पर चढ़ जाते हैं तो ईवा को ध्यान आता है कि एक मिनट, तुम्हारा पैर इंजर्ड था, तुम्हें तो चलने में भी दिक्कत हो रही थी। तभी रुआन कहता है कि यार समझा करो, जब मुसीबत सामने होती है ना तो चोटिल पैर क्या डेड बॉडी भी उठकर भागने लगती है। मैं तो जिंदा इंसान हूँ, मैं तो भाग ही सकता हूँ।
काफ़ी टाइम वहीं पे बिताने के बाद इन दोनों में थोड़ा माहौल रोमांटिक होता है, बट युआन है ये भी पक्का नहीं है, जिसके बाद वो उसे ऐसे ही छोड़कर वहाँ से भाग जाता है और ईवा उसके लिए चिल्लाती है, लेकिन रुआन भाई साहब उसके लिए एक मिनट भी नहीं रुकते और उस बेचारी को भरी रात में छोड़कर चले जाते हैं। इस इंसिडेंट के बाद ईवा काफ़ी ज़्यादा गुस्सा होती है, उसका सारा गुस्सा सीधा श्योंग पर निकलता है। और इसके बाद जब फोटोशूट स्टार्ट होता है, ईवा रुआन को जेलस कराने के लिए अपने पार्टनर के साथ काफ़ी रोमांटिक तरीके से फोटोशूट करवाने लगती है, जिसको देखकर रुआन को काफ़ी चिढ़ तो होती है, बट इसके फिराक में बस इतना कह पाता है कि यार फोटोशूट बंद कर दो, काफ़ी टाइम हो गया, रेस्ट लेना ज़रूरी है। इसके बाद जब वो ईवा से बात करने के लिए जाता है तो ईवा बिल्कुल ही मूड में नहीं रहती, क्योंकि रात में जो हुआ उसके बाद उसका गुस्सा होना तो बनता ही है। इसके बाद जब वो उठने के लिए होती है तो उसकी जो ड्रेस है वो फट जाती है। आफ्टर that रुआन बिल्कुल जेंटलमैन की तरह उसे अपना कोट देता है, उसे कवर करता है। ईवा का जो गुस्सा है वो एकदम छूमंतर हो जाता है, उससे काफ़ी प्यार से बात करती है, जैसे रात को कुछ हुआ ही नहीं। तभी रुआन का जो बिहेवियर है वो काफ़ी एरोगेंट ही रहता है। इसके बाद वो उससे बिना बात किए ऐसे चला जाता है, जैसे कि उस रात उसे ईवा पेड़ पर छोड़कर गई थी, ना कि वो ईवा को। रुआन के इतने कोल्ड से बिहेवियर पर और भी ज़्यादा गुस्सा आता है, तो दैट वो आज का फोटोशूट यहीं पे क्लोज कर देती है। वैसे इन दोनों के झगड़े में लॉस तो कंपनी का हो रहा था। ईवा को मनाने के लिए दोनों मैनेजर पहुंचते हैं और वो ईवा को काफ़ी चिकनी चुपड़ी बातें चिपकाते हैं। वो तो ईवा से इतना बोल देती है कि रुआन आपको लाइक करता है एंड आपको उससे दूर नहीं भागना चाहिए, नहीं तो आपकी लव स्टोरी बीच में ही अटकी रह जाएगी एंड आप फ्यूचर में रिग्रेट करोगे। And really it's my honest compliment. और ये सुनकर तो ईवा को भी लगता है कि नहीं यार, मैं भी तो रुआन को इतना पसंद करती हूँ, वो भी हाई स्कूल से, तो इतना अच्छा मौका कैसे जाने दूंगी। फिर क्या था, बेचारी अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट को साइड में रखकर रुआन के लिए काफ़ी अच्छा सेटअप तैयार करती है। फेक वायलिन भी बजाने लगती है, बट जैसे ही उसका फ़ोन रिंग होने लगता है तो वायलिन की आवाज़ बंद हो जाती है। रुआन को पता चल जाता है कि ये सब एक नाटक ही है और जब वो रुआन को रोकने के लिए होती है, ये एक एम्बेरस सा मोमेंट हो जाता है, वो वहीं पर गिर जाती है और रुआन उसे दोबारा उठाने के लिए भी नहीं आता। वह सारे काम कर कर परेशान हो चुकी थी, उसे लगता था कि यार अब तो रुआन को सीधा कन्फ्रंट करना ही चाहिए। इसके बाद वो ड्रंक होने का बहाना बनाकर रुआन के पास चली जाती है एंड रुआन उसे अपने घर में ले जाता है। फिर वो रुआन के सामने प्रपोजल रखती है कि आई लाइक you and ये मैं झूठ नहीं बोल रही हूँ, ये मैं पक्का सच बोल रही हूँ। तभी रुआन उससे कहता है कि ये इतना आसान नहीं है, अगर तुम किसी को लाइक करती हो तो उसकी फीलिंग तो उसके लिए फीलिंग आना तो जायज़ है, बट इतनी जल्दी तुम्हें कोई फैसला नहीं लेना चाहिए एंड मैं तुम्हें लाइक नहीं करता। इसके बाद क्या बेचारी ईवा का दिल फिर से टूट जाता है, उसे बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है। उससे कहती है कि वो इस बार बिल्कुल सच वाला बोल रही है, अगर इस बार नहीं तो फिर कभी भी नहीं। रुआन उसे बिल्कुल ही भाव नहीं देता एंड जब ईवा जा रही होती है तो वो गलती से रुआन का एक प्रीशियस सा, सा कीरिंग भी तोड़ देती है, जिसके चक्कर में उसके पैर में तो चोट लगी जाती है, बट वो कीरिंग रुआन के लिए काफ़ी ज़्यादा स्पेशल था, शायद बचपन में उसे युआन ने दिया होगा। तभी वो ईवा से पूछता है कि मैं कीरिंग याद भी नहीं। तभी ईवा कहती है कि कैसे होगा, मुझे तो नहीं है। और ये सुनकर तो रुआन को अभी ज़्यादा गुस्सा आता है, वो ईवा को अभी वहाँ से दफ़ा होने के लिए बोलता है। एक सुपर क्लासी प्रोग्राम होता है जिसमें वर्ल्ड एंजल का खिताब पाने वाली मॉडल को इनवाइट किया जाता है एंड वो वापस कौन है, ईवा ही होती है। ईवा उस पार्टी का इनविटेशन पाकर काफ़ी खुश होती है, वो पार्टी काफ़ी रॉयल लोगों के नाम होती है।
इसके बाद जब वो पार्टी में पहुँचती है तो उसका पार्टनर और कोई नहीं बल्कि रुआनी होता है, बिकॉज़ वो रुआनी कंपनी को रिप्रेजेंट कर रही है तो उसे रुआन के साथ आना तो बनता ही है। जिसके बाद जब ये दोनों पार्टी में पहुँचते हैं तो यहाँ पर रुबेका का जी जान तो वैसे ही जल रहा था, इन दोनों को साथ देखकर उसे और भी ज़्यादा गुस्सा आता है। दरअसल रुआन से झगड़ा होने के बाद ईवा ने कुछ भी नहीं खाया होता है, वो बस दिन में 20 बोतल पानी पी चुकी थी और उसे काफ़ी ज़्यादा कमज़ोरी फील हो रही थी। इसके बाद जब लुओ ये सारी बात रुआन को बताती है तो रुआन सीधा चला जाता है ईवा के लिए खाना बनाने के लिए। और ईवा के लिए खाना बनाकर पैक करके लुओ को देता है तो लुओ उसके लिए लेकर जा रही होती है। तभी उसे एक फ़ोन कॉल आ जाता है एंड वो ये लंच बॉक्स किसी वेटर के हाथ पकड़ा देती है। और रुबेका की नज़र तो वैसी बिल्ली की तरह है, उसे समझ में आ जाता है कि मामला क्या है। जाकर वेटर से टकरा जाती है, सारा खाना नीचे गिर जाता है एंड इसके बाद क्या वेटर दूसरा खाना ईवा के लिए ले जाता है। एंड गेस व्हाट, अगर ईवा दूसरा खाना खाएगी तो वो मोटी हो जाएगी एंड ऐसा ही कुछ हमें आगे देखने को मिलेगा। ईवा वो खाना बिना कुछ सोचे समझे खा लेती है, उसे लगता है शायद रुआन ने भेजा हो, वैसे उसे तो इतना ज़्यादा पता है टेस्ट का तो उसे ये पता नहीं चला कि ये रुआन का नहीं है। वह खैर कुछ भी हो, भूखे लोग तो कुछ भी खा सकते हैं। ये खाने के बाद जब वो स्टेज पर पहुंचती है एंड उसका रिप्रेजेंटेशन होता है तो उसे अचानक से फीलिंग आती है कि अब वो अपने फैटी वाले अवतार में आने वाली है और उसे अचानक से चक्कर भी आने लगते हैं, जिसके बाद वो वहाँ से भागती है बिना सिचुएशन को समझे, बिकॉज़ अब वो इतनी बड़ी पोजीशन में आ चुकी है तो ऐसे भागना ठीक नहीं रहेगा। शियाओ यहाँ पर मामला सेट करने की कोशिश करता है और रुआन ईवा के पीछे भागता है। ईवा अपने फैटी वाले अवतार में आ जाती है, वो जाकर वॉशरूम में छिप जाती है एंड रुआन उसके पीछे पीछे भाग रहा होता है कि युआन तुम कहाँ पर हो। ईवा का ध्यान एक इंसान पर जाता है जो कि बेहोश पड़ा हुआ था, उसे बिल्कुल भी होश नहीं था, तो ईवा उसके साथ अपने कपड़े एक्सचेंज कर लेती है और जब वो वॉशरूम से बाहर निकलती है तो यहाँ पर रुआन भाई साहब बड़े टकटकी लगाकर उसका वेट कर रहे थे। रुआन उससे कहते, रुआन से कहता है कि मैंने तुम्हें इतने टाइम बाद देखा है, तुम अभी भी मेरे पास हो, ये देखकर तो मैं अपनी खुशी जता भी नहीं सकता। युआन उसे अवॉइड करके वहाँ से छूमंतर होती है, लेकिन रुआन उसके पीछे पीछे जाता है। युआन को कोई जगह नहीं मिलती तो जाकर टेरेस पर खड़ी हो जाती है और वो रुआन से कहती है अगर वो उसके पास आया तो वो वहीं से कूद जाएगी। तभी रुआन सारी सिचुएशन समझाता है कि हाई स्कूल में क्या हुआ था। दरअसल गलती बेचारे की थी नहीं, वो सारा कुछ उसकी मॉम की वजह से हुआ था। उन्होंने ही प्रिंसिपल को बोला था कि बेचारी ईवा से लव लेटर पूरे स्कूल के सामने पढ़वाएं। जब ईवा उसे पढ़ती है तो सारा स्कूल उस पर हंसता है, उसका दिल टूट जाता है। आफ्टर दैट ये सब इतना गंदा प्रपोजल रिजेक्शन के बाद उसकी हालत एकदम ख़राब हो जाती है। और जब रुआन उस ईवा से मिलने के लिए जाता है तो शियाओ से बहुत ही बुरी तरीके से मार देता है। तो यहाँ पर रुआन भी काफ़ी ज़्यादा घायल हो चुका था। जब शियाओ रुआन को लेकर हॉस्पिटल जाता है तो वो यहाँ पर ईवा की हालत दिखता है जो कि काफ़ी ज़्यादा ख़राब थी। वो रुआन को अपने हाल पर छोड़ता है, उसे हॉस्पिटल में छोड़ देता है। इसके बाद वो ईवा के पास चला जाता है। रुआन अभी तक इस बात का रिग्रेट कर रहा था कि उसकी वजह से इतना सब कुछ हो गया, जबकि वो बचपन से ही युवान को पसंद करता है। ये सब इंसिडेंट होने के बाद उसकी अपनी मॉम से कभी भी नहीं पटी, वो अपनी मॉम से सीधे मुंह बात भी नहीं करता। वो युवान को किस करता है, मतलब ईवा को किस करता है और ये दोनों बिल्डिंग से गिर जाते हैं। थैंक गॉड के नीचे सारे लोग खड़े हुए थे, पहले से सारे प्रिकॉशन थे। इन दोनों की आंख खुलती है हॉस्पिटल में तो ईवा भागकर रुआन को देखने के लिए जाती है। रुआन की मॉम उससे मिलने के लिए आ जाती हैं तो वो जाकर छिप जाती है। दोनों की बातचीत से हमें पता चलता है कि रुआन की सच में अपनी मॉम से नहीं पटती, वो अभी तक अपनी मॉम से उसी बात को लेकर गुस्सा है। उसकी मॉम उसे इस बात के लिए कन्फ्रंट भी करती है कि तुम उस एक लव लेटर की वजह से मुझे इतने सालों से हेट करते आए हो। और ये सुनकर तो ईवा को और भी ज़्यादा बुरा लगता है कि वो रुआन को गलत समझती आई है, जबकि ये तो कुछ था ही नहीं, वो तो सारा कुछ सेट था। अगर वो उस टाइम उसे मिल जाती तो ये सब नहीं होता। बिकॉज उस इंसिडेंट के बाद ईवा ने अपना स्कूल चेंज कर लिया था एंड आफ्टर दैट वो रुआन को कभी भी नहीं मिली, जबकि रुआन ने उसे बहुत ही ज़्यादा ढूंढने की कोशिश की। तो ये पार्ट हमारा यहीं पे ख़त्म होता है। So please subscribe my channel and also hit the bell icon ताकि आप कोई भी नोटिफिकेशन मिस ना करें। एंड यार इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लिया करो, क्या होता है फॉलो करने में, बस एक फॉलो ही तो करना है। तो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट के साथ और देखते हैं कि आगे स्टोरी में क्या होने वाला है। Bye bye, take care.